Hello friends, welcome to my channel Manju ki Rasoi and vlog में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे namak para बनाना। आप लोग namak para बहुत ही बनाए होंगे, लेकिन आज हम आपको नए तरीके से बताएंगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा किलो मैदा ले लिया था। अब उसमें namak स्वाद अनुसार मिला लिया था। अजवाइन को क्रिस करके डालेंगे और उसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। अब मैदा में हम मोयन लगाएंगे। मोयन में लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी तेल ले लिया है। मीडियम साइज़ की कटोरी है। खस्ता जब मोयन अच्छे से लगाएंगे तब मेरे namak pare बहुत ही अच्छे बनेंगे और crispy भी बनेंगे। जब अपने हाथों से मुट्ठी बनाएंगे, सारे मैदे बन जाएंगे तो समझ लेना परफेक्ट मोयन है। अब हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर मैदा को गूँथ लेंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं गूँथना है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है। अब इसको हम ढक कर रख देंगे दस से बीस मिनट तक। दस से बीस मिनट हो चुका है दोस्तों। अब अपने हाथों में थोड़ा सा तेल फिर से लगाएंगे और अपने हाथों से एक बार अच्छी तरीके से गूँथ लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक लोई ले ली है, उसकी हम रोटी के आकार में बनाएंगे। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है, पतला ही बेलना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कितना पतला सा बेला हुआ है। अब कटोरी की सहायता से हम इसमें तीन रोटियाँ बना लेंगे। बाकी जो एक्स्ट्रा बचा हुआ है उसको बाहर निकाल देंगे। आप देख सकते हैं कितना पतला मैंने बनाया है। अब चाकू की सहायता से हम इसमें क्रॉस के निशान लगाएंगे। सब चारों कोने बराबर होने चाहिए। अब हम इस पर एक दूसरे पर स्टेप पे स्टेप रखेंगे और अपने हाथों से इसको रोल कर लेंगे। आप इसमें छः कलियाँ भी रख सकते हैं, सात कलियाँ भी रख सकते हैं। अब अपने हाथों से रोल कर लिया है मैंने। उंगली की सहायता से बीच में प्रेस प्रेस कर देंगे ताकि मेरा ये कलियाँ खुले नहीं। चाकू की सहायता से हम बीच में कट लगा देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा फ्लावर मट्ठी बनकर तैयार हो गई है। तो आप लोग अपने घर पर भी बनाइएगा। फ्लावर मट्ठी देखने में बहुत अच्छी लगती है और खाने में बहुत crispy बनती है। अब हम आपको दूसरी तरीके से मट्ठी बनाएंगे। इस मट्ठी को बोलते हैं हम लच्छा मट्ठी। लच्छा मट्ठी भी बन crispy बहुत बनती है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो अलग-अलग तरीके से बनाने की बात कुछ और ही होती है। तो आप लोग अलग तरीके से बना सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, Subscribe कर देना, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि मेरे अच्छे अच्छे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप लोग देख सकते हैं लच्छा मट्ठी मेरी बनकर तैयार हो गई है। हम आपको दूसरा भी बना के दिखा देते हैं। इसे जलेबी के आकार में मोड़ना है और ऐसे नीचे दबा देना है।
अब हम आपको तीसरी मट्ठी बनाना बताएंगे। इस मट्ठी को काजू मट्ठी बोलते हैं। सबसे पहले मैंने हाथ से रोल कर लिया था और चाकू की सहायता से काट लिया था। अब हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। अब एक फॉक के सहायता से हम इसको बनाएंगे। फॉक के ऊपर रखेंगे और अंगूठे से प्रेस कर देंगे। और देखिए ये मेरा खजूर बहुत अच्छा बन चुका है। तो आप लोग इस डिज़ाइन को भी बना सकते हैं, ये भी बनाना बहुत ही आसान है। अब हम आपको चौथी मट्ठी बनाकर दिखाएंगे। इस मट्ठी को बोलते हैं रिंग मट्ठी। ये भी बनाना बहुत ही आसान है। एक रोटी के आकार में बना लिया था मैंने इसको। अब हम एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देंगे बाहर। अब इसको चारों बराबर पीस में काट लेंगे। अब चाकू की सहायता से हम हाफ में छोटे-छोटे पीस करेंगे और आधा छोड़ देंगे। आधा छोड़ने के बाद हम अपनी उंगलियों की सहायता से इसको रोल कर लेंगे। आप देख सकते हैं। और अपने हाथों से किनारे किनारे प्रेस कर लेंगे और इसे रिंग की तरह मोड़ देंगे। इसे बोलते हैं रिंग मट्ठी। ये भी बनाना बहुत ही आसान है, तो आप लोग अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा और कमेंट में बताइएगा कैसे लगी आपको सारी मट्ठियाँ की डिज़ाइन। आपको दूसरा बनाकर दिखा देते हैं। चाकू की सहायता से बीच में कट लगाना है और उंगलियों से अपने रोल कर देना है। साइड में प्रेस करते हुए रोल करना है और इसको घूम चिपका देना है। सही से घुमा कर रोल बना लेना है और नीचे के साइड में चिपका देना है ताकि मेरी मट्ठी खुले नहीं। आप देख सकते हैं ये मेरी रिंग मट्ठी बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, अब हम आपको बताएंगे पांचवी मिट्टी बनाना। ये भी बनाना बहुत ही आसान है और देखने में बहुत अच्छी लगती है। इसको बोलते हैं लीफ पैटर्न मट्ठी। इसको भी हम एक रोटी के आकार में बनाएंगे और एक्स्ट्रा पार्ट बाहर निकाल देंगे और चारों पीस बराबर काट लेंगे। आज अब इसमें हम चाकू की सहायता से थोड़ा ऊपर छोड़ेंगे और थोड़ा नीचे छोड़ देंगे और बाकी बीच में कट लगा लेंगे। लगाने के बाद अपने उंगलियों की सहायता से हम इसको प्रेस करेंगे कि साइड साइड में प्रेस करते जाएंगे और बीच में नहीं प्रेस करना है और उसको अच्छे से निकाल लेंगे। फिर साइड में हम उंगलियों की सहायता से साइड साइड एकदम प्रेस करके दबा देंगे। फिर
अब हम बीच में होल करेंगे और इसको अंदर से बाहर की ओर घुमा देंगे। अब अपोजिट में हम अंदर से बाहर की ओर घुमा देंगे। तो ये मेरी हो गई लीफ पैटर्न मट्ठी।
ये भी बहुत खाने में अच्छी स्वादिष्ट लगती है और क्रिस्पी भी बनकर तैयार होती है। आप दूसरा देख लीजिए, मैं आपको दूसरा बनाकर दिखा देती हूँ। साइड साइड में छोड़ देना है और बीच में चाकू की सहायता से कट लगाना है और अपने हाथों से प्रेस करके, हल्के हाथों से प्रेस करके निकाल लेना है। अब हम साइड साइड में फिर से प्रेस करेंगे और बीच में होल करेंगे एक।
होल करने के बाद एक साइड अंदर से घुमा देंगे और दूसरी अपोजिट साइड से अं-, अंदर को घुमाएंगे। तो मेरी लीफ पैटर्न मट्ठी बनकर तैयार हो गई है। तो आप लोग ऐसे ही बनाइएगा और देखिए ये कितनी अच्छी लग रही है देखने में। अब हम इसको फ्राई करेंगे। मैंने कढ़ाई रख दिया था गैस पे, तेल मेरा गर्म हो चुका है। गर्म होने के बाद तेल आपको गैस के फ्लेम कम कर लेना है कि मेरी मट्ठियाँ क्रिस्पी बने और जले नहीं। तो देखिए यहाँ पे मैंने मट्ठियाँ निकाल ली है फ्राई करके और इस कितना प्यारा कलर आ रहा है। इसी तरीके से हम अपनी सारी मट्ठियाँ निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना प्यारा है ये फ्लावर मट्ठी भी कितनी अच्छे से पक चुकी है। तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और सारे क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो आप लोग अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार और कमेंट में बताइएगा कि आप लोगों को ये मिट्टी कैसे लगी। मैंने यहाँ पे सारे सब फ्राई कर लिए थे। ये मेरी हो गई रिंग मट्ठी, ये हो गया मेरा खजूर मट्ठी, ये हो गया लीफ पैटर्न मट्ठी, फ्लावर मट्ठी और लच्छा मट्ठी। तो मैंने यहाँ पे आपको पांच तरीके के मट्ठी बताए हैं। अगर
तो तोड़ कर दिखा देते हैं कितना क्रिस्पी है और दूसरा वाला भी दिखा देते हैं। तो देखिए ये बनाने में बहुत ही अच्छा है, ऐसे सारे मेरे क्रिस्पी हैं।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरा वीडियो के अच्छे अच्छे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज का वीडियो यहीं तक है। Thank you.